ASSLAM O ALAKUM, welcome to my YouTube channel Kids and Kitchen. मैं हूं आबिदा आतिफ। आज मैं आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार Eid special beef Nargisi Kofta की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये रेसिपी बहुत मज़े की बनती है, आप इसको बकरा ईद पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज मैं इस एक रेसिपी से दो तरह के कोफ्ते बनाऊंगी। आधे कीमे से मैं Nargisi Kofta बनाऊंगी और आधे से मैं सिंपल कोफ्ते बनाऊंगी। तो चलिए देखते हैं कि इस कोफ्ते के मिक्सचर को बनाने के लिए हम किन चीज़ों की ज़रूरत है। पहले जो कीमे में चीज़ें जाएंगी मैं आपको वो बता देती हूँ, वो आप नोट कर लीजिए। इसके लिए मैंने आधा किलो बड़े गोश्त का कीमा लिया है। आप कोई सा भी कीमा इस्तेमाल कर सकते हैं और कीमा आपने बारीक पिसवाना है और कीमा आपका बिल्कुल ड्राई होना चाहिए, वरना आपके कोफ्ते टूट सकते हैं। यहाँ पर मैं एक बड़े साइज़ का प्याज ले रही हूँ, आधा इंच का टुकड़ा अदरक का, दो जवे लहसुन के और चार हरी मिर्चें, आधी प्याली भुने हुए चने बगैर छिलके के लेने हैं आपने। डेढ़ चाय का चम्मच मैं नमक ले रही हूँ, एक खाने का चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक खाने का चम्मच सफ़ेद ज़ीरा साबित और एक खाने का चम्मच साबित सूखा धनिया। नमक मिर्च आपने अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल करनी है। ग्रेवी बनाने के लिए मैं दो दरमियाने साइज़ के प्याज ले रही हूँ, जिनको मैंने ऑमलेट की तरह बारीक काट लिया है। पाँच से छः हरी मिर्चें जाएंगी इसमें, दो लहसुन के जवे और आधा इंच का टुकड़ा अदरक का। एक खाने का चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर जाएगा, एक चाय का चम्मच हल्दी और डेढ़ चाय का चम्मच इसमें नमक जाएगा। नमक मिर्च आपने अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल करनी है। एक खाने का चम्मच इसमें पिसा हुआ सूखा धनिया जाएगा, डेढ़ चाय का चम्मच पिसा हुआ सफ़ेद ज़ीरा और एक चाय का चम्मच इसमें गरम मसाला पाउडर जाएगा। एक प्याली दही इसमें जाएगा, दो टमाटर और चार उबले हुए अंडे मैं इसके लिए ले रही हूँ। आप चाहें तो सारे कीमे से Nargisi Kofta बना सकते हैं, लेकिन मैं दो तरीके से बना रही हूँ, इसलिए आधे कीमे के लिए मैं चार अंडे ले रही हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने जो भुने हुए चने हैं उनको ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड कर लेना है। ये इसका पहला स्टेप है। और इस तरह से फाइन पाउडर आपने इसका बना लेना है और इसको साइड पर रख दें। अब आपने एक बोल में कीमा डाल लेना है। प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्चें भी साथ ही इसमें शामिल कर देनी है। इसके बाद आपने इसमें नमक, मिर्च, सफ़ेद ज़ीरा और सूखा धनिया शामिल कर देना है और साथ ही आपने चार खाने के चम्मच इसमें जो हमने चनों का पाउडर बनाया था वो डाल देना है और अच्छे तरीके से तमाम चीज़ों को मिक्स कर लें।
अगर आपका चॉपर बड़ा है तो आप डायरेक्ट ही तमाम चीज़ें उसमें डाल सकते हैं, लेकिन मेरा चॉपर छोटा है इसलिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके उसमें पीसूंगी।
अब यहाँ पर जो तमाम कीमे का मिक्सचर है मैं उसको चॉप करना शुरू कर रही हूँ। आपने तमाम चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से पीस लेना है, क्योंकि जितना अच्छा आप तमाम चीज़ों को पीसेंगे उतनी ही अच्छी कोफ्तों की बाइंडिंग होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसको इतना बारीक पीस लिया है। आप भी इसी तरह से पीसिएगा, मैं बाकी भी ऐसे ही पीस लूँगी। अब आखिर में मैं कीमे को अच्छे तरीके से हाथों से मल लूँगी ताकि जो तमाम मसाले हैं वो यकजान हो जाएं और कीमे में अच्छे से मिक्स हो जाएं।
Nargisi Kofte बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर आपने ज़्यादा सारा कीमा लेके अपने पूरे हाथ पर फैला लेना है और अगर आपके हाथ पर कीमा चिपके तो आपने थोड़ा सा पानी लगा लेना है। अब इसके बीच में आपने उबला हुआ अंडा रख के इसको अच्छे तरीके से कीमे से फोल्ड कर लेना है और एक बड़ा सा आपने कोफ्ता बना लेना है। Nargisi Kofte बड़े ही बनते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक और बनाना सिखा रही हूँ, इसी तरीके से आप गौर से देखिएगा। अंडा रखकर आप फोल्ड कर लें। आप चाहें तो आधे अंडे को भी इस तरीके से कीमे में फोल्ड कर कर छोटा कोफ्ता बना सकते हैं। अब इसी मिक्सचर से मैं सिंपल कोफ्ते भी बना लूँगी बग़ैर अंडे के। यहाँ पर आप देख सकते हैं आधा किलो कीमे से मैंने चार Nargisi Kofte बड़े बनाए हैं और सात छोटे कोफ्ते बनाए हैं सिंपल वाले। अब यहाँ पर कढ़ाई में हम इतना ऑयल लेंगे कि हम इसमें कोफ्तों को फ्राई कर लें। ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए तो आप तमाम कोफ्ते इसमें डाल दें और इनको मीडियम टू लो फ्लेम पर आपने फ्राई करना है। शुरू में दो मिनट के लिए आपने बिल्कुल इसको चम्मच नहीं लगाना, हाथों की मदद से बर्तन को हिलाकर आपने कोफ्तों की साइड चेंज करनी है। दो मिनट के बाद आप चम्मच को इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कोफ्तों की साइड चेंज कर लूँगी। जब ये दूसरी साइड से भी लाइट गोल्डन कलर के हो जाएं तो आपने इनको निकाल कर एक प्लेट में साइड पर रख लेना है। अब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। आधा ऑयल हम निकाल लेंगे और बाकी में प्याज डालकर फ्राई करेंगे और लाइट ब्राउन करेंगे। अब दूसरी तरफ आपने ब्लेंडर में अदरक, लहसुन, टमाटर, हरी मिर्चें और दही डालकर इनको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। इस तरीके से आपने इसका पेस्ट बना लेना है। और जब प्याज लाइट ब्राउन कलर का हो जाए तो आपने ये पेस्ट इसमें शामिल करके इसमें नमक, मिर्च, हल्दी डाल देनी है और इन तमाम चीज़ों को मिक्स करके आपने ढककर पकाना है जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। पंद्रह मिनट हो गए हैं इसको भूनते हुए मसाले को। अब हम इसमें तमाम कोफ्ते रख कर एक गिलास पानी डाल देंगे और इसको ढककर पकाएंगे। जब इसमें एक उबाल आ जाए तो आपने इसमें पिसा हुआ सूखा धनिया और पिसा हुआ ज़ीरा डाल देना है। गरम मसाला आपने अभी नहीं डालना और इनको भी हल्के हाथों से मिक्स कर लें। जब ये तमाम चीज़ें मिक्स हो जाएं तो आप इसको ढककर इतना पकाएं कि जो ऑयल है वो सेपरेट हो जाए।
जब ग्रेवी से ऑयल सेपरेट हो जाए तो आप इसमें गरम मसाला पाउडर, लंबाई में कटी हुई अदरक और तीन हरी मिर्चें, साथ ही हरा धनिया कटा हुआ डालकर इसको ढककर बिल्कुल हल्की दम वाली आग पर आपने इसको 10 मिनट के लिए पकाना है। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि जो हमारे मज़ेदार से Nargisi Kofta हैं और सिंपल कोफ्ते दोनों बनकर तैयार हैं। मैंने आपको एक ही वीडियो में दो तरीक़ों से कोफ्ते बनाना सिखाए हैं, लेकिन आप इनको अलग-अलग से ही बनाइएगा। अब हम इनको डिश आउट कर लेंगे। डिश आउट करने के बाद अब हम कटा हुआ थोड़ा सा हरा धनिया, कटी हुई अदरक इस पर डाल देंगे और एक लीमू हम काट कर रख देंगे। ये आप देख सकते हैं कि जो हमारे Nargisi Kofta हैं वो बनकर तैयार हैं। यहाँ पर मैं आपको कोफ्ता भी काट कर दिखाती हूँ। जी तो व्यूअर्स, कैसी लगी आपको मेरी आज की मज़ेदार Nargisi Kofta की रेसिपी? आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत मज़े के बनते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे किसी नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।